बोजपुरी फिल्मों के सूपरस्टार पवन सिंग्, दूसरे सूपरस्टार खेसारी लाल में जब दोस्ती हुई तो सभी के आँखे खुशी से भर गएं क्योंकि कापी लंबे समय के बाद ये दो दोस्त एक हुए थें जिसकी तमन्ना वर्षो से लोगों में थी लेकिन जब ये दोनों एक हुए तो अक्षरा और पवन का ब्रेक अप हो गया, हाला कि दोनों की दोस्ती दोनोंके ब्रेक अप की वज़े नहीं थी, बलकि पवन सिंह कि शादी के बाद ही अक्षरा उनसे अलग हो गई उसके बाद ये दोस्ती दुश्मनी में इस तरह बढ़ी कि जब खेसारी की फिल्म में अक्षरा को साइन किया गया तो पवन ने खेसारी को अक्षरा को फिल्म में लेने से मना भी कर दिया था ये कहकर कि भाई अक्षरा को अ सब एकषरा एक साथ फल्म भी करदे वाले हैं तो पवन सिंग की बाद ना मान कर bety Tut ने अब फिर से दोस्ती से हांगे थो दिया या फिर क्या खेशारी और एक्षराइक होंगे तो पवन खेशारी से भी दूरियां बना लेंगे देखना दिल्चसप हुने वाला है जब दोनों साथ में एक साथ फिल्म करेंगे तो इस फिल्म का कितना दबदबा वॉक्स ऑफिस पर रहता है और दोनों की जोड़ी के हिट होने के बाद बाकी के स्टारों में कितना कॉम्पेटीशन बढ़ता है नेक्स्ट नाइन न्यूज भोजपुरिया से ममता किरिपुर्टीशन बढ़ता है